मुवी के शुरुबात में हश्यमोटो के बारे में बताय जाता है जो कि गिंजा टोक्यो में रहता है जिसकी उमर करीब 45 साल की है उसे नौकरे से निकाल गया जाता है जिसकी वज़े से उसके पास पैसे की बहुत दिक्कत होती है एक सुबह जब वो कपड़े धूने के लिए लॉंटरी में जाता है तो जैसे ही कपड़े ड्रैयर में डालता है तो सोचता है की ताश ये कैन का बियर जाता और मूंशक पी सकता तब भी उसे ड्रैयर के अंदर से बहुत तेस गिनने की आवास आती है और जैसे ही वो देखता है तो वहां पर एक एक कैन का भीर होता है शुरुबात में तो हशिमोटो को लगता है कि कोई उस बियर के कैन को गलती से वाँ छोड़ गया होगा, पर वो ये देखकर शौक हो जाता है कि बियर तो ठंडी है, कभी लॉंट्री के जो पुराने सफाई करने वाले होते हैं, वो कहते हैं कि ये ड्रायर सब की इच्छा हशिमोटो को कभी किसी लड़की से बात करने की हिमत नहीं वी थी, जिसके कारण वो पोरी सिंदकी अकेला ही रहा था, वो अपनी सीट से थोड़ा की सकर बैठता है, तांकि उस लड़की के लिए जगे हो सके, वो लड़की उसके पास बैठती है, और उससे बात ये पर वो किसी में भी स्लेक नहीं भी, हशिमोटो उसे अच्छा फिल करवाने के लिए कहता है, कि उसकी भी नौक नी चले गई है, और उसे लगता है, क्योंकि वो इतने सारे कमपनियों में इंटर्वी दे चुकी है, तो उसके पास बहुत ही अनुभवा इंटर्व्यू का, ये सुनकर वो लड़की अपने सिच्वेशन को अलग तरीके से देखने लगती है, फिर लड़की इसको थैंक्यू गहती है, क्योंकि हशिमोटो ने उससे अच्छे से बात की होती है, बावजुद इसके कि वो एक अंजान लड़की है, उसके बाद हशिमोटो अपने कबरे सुबया सुर्पे चाहिए, अब उसके अपर सारी जिम्मेदारी आजाती है, और उसके पास नहीं नौकरी होती है और नहीं कोई बचद, फिर भी अपनी माँ से मौदा करता है, कि वो पैसे बेज़ देगा और जल्दी आने की कोश्च करेगा, अगली सुबह वो लॉंडर म उससे मजाग कर रहा था, लेकिन वो फिर भी एक बार चेक करता है, कि ये सच्विज में जादवी मशीन है की नहीं, वो ड्रायर के साम में खड़ा हो जाता है, और उससे पैसे मंगता है, कुछ देर इंदजार करने के बाद उसे ही एहसास होता है, कि ये कितनी फालतू आइ वो एक दिन के अंदर गायव हो जाएगा, जिसकी वज़े से उसको साथा रहना होगा, हशी मोटो उसको ठेंक यू कहकर भाहर बाग जाता है, फिर कॉंडो उससे टकरा जाती है, और उससे बताती है कि उसे दूसरी बार इंटर्व्यू के लिए बुलाया गया है, जो कि उस पहुचता है कि उसकी सारी तकलिफें इस डायट से खफ्म हो जाएगी, इस बार वो डायट से सूट मांगता है, जो कि वो अपने जॉब इंटर्व्यू में पहन सके, और फिर वो उस पूरे दिन बहुत सारी कंपनियों के लेटर मिलते हैं, जिसे कई भी नौक टेक ने नह चाहिए, तो अब दूसरी सुबे वो फिर से लॉंडरी में जाता है, और वो इस बात का ध्यान अगता है कि कोई उसके आसपास है तो नहीं, फिर वो एक सुन्दर और कॉन्फिन लड़की मांगता है, और साथ ही साथ वो ये भी कहता है कि वो लड़की एक मॉडल जैसी होन चली जाती है, अब ये देखकर वो चौंग जाता है और अपनी गल्ती से सीकने के बाद वो एक और प्यारी और सुन्दर लड़की मांगता है, जो कि उसे बहुत प्यार करें, वो जैसे ही कहता है, तो एक सुन्दर लड़की उस डैट से भाहराए थी है, और वो लड़की उसके साथ घूमने के लिए भी खुशी-खुशी हां बोल दीती है यह देखकर तो आशी मोटो की खुशी का ठीकाना नहीं रहता और उसके बाद उसको शौपिंग करवाने के ले जाता है और ड्रैट से निकले वे पैंसे से वो उसके काफी सारी चीज़े खरीता है जो भी उ हाशी मोटो की हतली को देकर वो लड़की यह कहने लगती है कि उसकी जिन्दगी काफी चूटी है यह सुनकर वो अपना हाथ हटा लेता है और उसकी बात को उनसुना कर देता है जब सुबह होती है तो हमत करके उसको किस करने की कोशिश करता है वारे इस से पहले किस कर पात वो उसको गुमाने के लेके जाता है और उन्हें महेंगे कपड़े खरिद कर देता है वो भी ड्रायर की पैसे से वो अपने जिंदगी अब बहुत ही मज़े से जीने लगता है कि एक दिन वो एक नई लड़की के साथ घूम रहा होता है कि उसी वक्त कॉन्डो उसको देख लती है कॉन्डो को जरन होती है और वो उनका पीछा गहने के दुकान सिकर्तफी है अब यह देखकर वो बहुत ही हारान हुजाती है कि हाशी मोटो ने उस लड़की को बहुत ही महेंगे एब उठी दी है और वो बहुती बुसा हो जाती है साथ इसाथ उसे ये समझ नहीं आता कि इतने सारे पैसे हो कमा कहां से रहा है वो भी इतने कम दिनों में और जब वो फिर से लांटरी में जाता है तो वहाँ कॉंडो भी उसको मिलती है अशी मोटो इसा बात नहीं मानता और पैसे लेकर चला जाता है उसके बाद वो फिर से एक और बार घूमने जाता है और उस लड़की को रेस्टोरेंट की छट पर लेकर जाकर उसको एंगोटी बिनाता है और कहता है कि उससे बहुत प्यार करता है अब कुछ देर बाद वो लड़की भी गया हो जाती है और सिर्फ उसके अंगोटी ले जाती है अब हमेशा की तरह आशी मोटो वो अंगोटी उठा का रख लेता है क्योंकि वो हमेशा सही एक मासुम लड़की मांगता था तो उसने सोचा कि इस बार एक से लड़की लड़की मांगता हूँ अब ये मांग करते एक लड़की बाहर आती है और फिर जैसे ही वो लड़की उसके साथ प्यार करने लगती है तब ही कॉंडो वहां पहुँचाती है और उन पर नज़र लखने लगती है वो देखती है कि हंशी मोटो उसको बहुत साली अंगुटी दे रहा है जो कि उसने अभीता की घठा किये थे तब ही हंशी मोटो की मां का कॉल आता है और वो उस लड़की को थोड़ा लुकने के लगता है पर जब वो बात नहीं मानती तो वो कमरे से बाहर चला जाता है कॉंडो ये देखकर कमरे केंदा जाती है ताकि वो उस लड़की से बात कर सके वो उस लड़की से पूछती है कि तुमने पुराने हंशी मोटो को क्या कर दिया है ये सुनकर वह उस न लगती है और कोंडो को बाहर जाने के लिए कोंडो उसी वक्त अधर हश्यमोटो अपनी माँ से बात कर रहा है उसकी माँ उस से कहती है कि हो सकता है उसके पापफ पाप्रेशन की जरुँट हो और उन्हें पैंसे से जादा उसी की ज़रुत है अब वो तो अपनी गल्फेर्ट के देखवार में मस लगा हुआ है कौन खत्मोने के बाद वो भूड़ा आदमी आता है और कहता है कि वो एक बात बताना बुल गा था कि ड्रायर से कोई भी इंसान आएगा तो वो एक दिन में गायब हुजा जा अब हाशी मोटू हसने लगता है और बोलता है कि उसे ये बात तो मालू है लांडरी के रूप में वो लड़किया भी भी लड़ रही होती है अब आखिर में वो नई लड़की वहां से चले जाती है क्योंकि उसे लगता है कि हाशी मोटू उसको त्रुका दे रहा है हाशी मोटू जब वापस आता है तो देखता है कि कॉंड़ो रो रही है और वो ये खुआश करती है कि काश जिस लड़के से वो कुछ दिन पहले मिलेती वो वापस आजाए उसकी इस मांग की वज़े से हाशी मोटू उस डायर के अंदर चला जाता है और जब वो बहार आता है तो उसके कपड़े बदल जाते है उसे वो कपड़े पहने होते हैं जो कि उसने पहले दिन पहने थी जब वो कॉंड़ा से पहली बार मिला था ऑशी मोटू को ये पता चल जाता है कि ड्रायर ने कॉंड़ो के इच्छा मांन लिये और अब वो क्योंकि ड्राइट से बाहर आया है तो उसके पास सिर फेकी दिने जीने के लिए उसी वक्त टीवी में ये ख़वर आ रही होती है कि करीब 626 रुपे गैने की दुकान से गायब हो गए है और मूवी के आखरी में अश्यमोटो जमीन पर गिर जाता है और कॉंड़ आश्यमोटो को देखर कुछ समझी नहीं पाती कि ये हो क्या रहा है और दोस्तों ये मूवी इसी सस्पेंस के साथ यहां पर खत्म हो जाती है